तो हाय गैस, यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म कैसे फिलअप करना है इसको लेकर के आपके काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे। चलिए तो हम इस पर आपको फिल करके बता देते हैं। सिंपली आपको सर्च करना है CSVTU। जब आप इसको सर्च आउट करेंगे तो ऐसा आपका ऑफिशियल साइट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको वेबसाइट लिखा हुआ है, इसी को आपको क्लिक करना है। हम इसको क्लिक कर लेते हैं। अब आपका पेज कुछ इस तरह से रिलोड लेगा। अब आप फ़ोन को क्या करेंगे, डेस्कटॉप साइड में यहाँ पे आप इनेबल कर लीजिएगा थ्री डॉट पे जा करके। जब आपका फ़ोन यहाँ पे इनेबल हो जाएगा, अब आप नीचे आइएगा। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आपका लिखा हुआ एग्जामिनेशन फॉर्म, इसी को आपको क्लिक करना है। तो हम यहाँ पे इसको क्लिक करते हैं, पेज आपका लोड लेगा। अब यहाँ पे आप नीचे आइएगा, यहाँ पे आपका एग्जामिनेशन फॉर्म करके लिखा है। अब लिंक फॉर स्टूडेंट करके लिखा है, इस लिंक फॉर स्टूडेंट में लिखा है ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म, इसी लिंक को हमको टच करना है। तो हम यहाँ पे टच करते हैं। अब ये आपका कैंडिडेट लॉगिन करके आ गया, मतलब क्या, जो स्टूडेंट यहाँ पे फॉर्म भर रहा है वो यहाँ पे लॉगिन करेंगे। तो जो आपका यूज़र नेम होगा और जो आपका पासवर्ड होगा वो आप यहाँ पे फिल करेंगे और इसके बाद इसको आप ओपन करेंगे। तो यहाँ पे हमने यूज़र आईडी डाल दिया, पासवर्ड भी यहाँ पे सबमिट कर दिया। अब लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे। गलती मत करिएगा, दस बार के बाद का चांस यहाँ पे क्या होता है कि आईडी है वो ब्लॉक हो जाता है, तो बार से ज़्यादा आप गलत पासवर्ड नहीं यूज करेंगे। अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एग्जामिनेशन फॉर्म, इसी एग्जामिनेशन फॉर्म को आपको क्लिक करना है। तो ये हमने एग्जामिनेशन फॉर्म को क्लिक किया। अब यहाँ पे आप थ्री डॉट को क्लिक करके फिर से इसको डेस्कटॉप साइट पे कन्वर्ट कर लीजिएगा, अगर आप यहाँ पे फ़ोन से फिलअप कर रहे हैं तो। अब यहाँ पे आपका जो एग्जामिनेशन डिटेल है, जैसे आपका एग्जाम सेशन है, ये सब आपका आ गया अप्रैल मई 2021 का सेशन। फिर यहाँ पे आपका स्टूडेंट डिटेल है, यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर फिल करिएगा, आप अपना यहाँ पे ईमेल आईडी फिल करिएगा। ये सब फिल करने के बाद आपको इतना रेडी करना है, क्योंकि यूट्यूब में प्राइवेसी मेंटेन करना पड़ता है, इसलिए मैं इन सब चीज़ों को आपको नहीं दिखा सकता, इसलिए मैं इन सब चीज़ों को हाइड कर रहा हूँ। यहाँ पे प्लस का साइन है, इसी को आपको क्लिक करना है। जब आप प्लस का साइन को क्लिक करेंगे तो जो भी आपके इस सेमेस्टर में एग्ज़ाम होने हैं उन सभी सेमेस्टर का आपका थ्योरी और आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के सारे डिटेल यहाँ पे आ जाएगा। उसके साथ साथ आपका एक्स्ट्रा जो भी सब्जेक्ट है वो यहाँ पे आएगा। नीचे में फिर आपका फीस जो डिटेल है वो आपका आ जाएगा। आपका फीस अलग हो सकता है, जनरली पाँच सौ तिरसठ रुपये यहाँ पे लगता है। अब यहाँ पे आपको सबमिट वाले पॉइंट पर क्लिक करना है, तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे बोलता है कि अगर आपको कुछ चीज़ें चेंज करनी है तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, बट फाइनली आपका पेमेंट गेटवे पेज में आपका ये भेज दिया जाएगा और उसके बाद यहाँ पे कोई भी चेंजेस आपका क्या अप्लाई नहीं है। तो हम यहाँ पे फाइनली सबमिट की तरफ जाते हैं पेमेंट करने के लिए, तो हम यहाँ पे प्रोसीड करेंगे। तो जब आप प्रोसीड करेंगे तो यहाँ पे आपका बैंक डिटेल आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर, जो भी जिस चीज़ों से आपको पेमेंट करना है आप वहाँ पे कर सकते हैं। जैसे आपका डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, एटीएम पिन है, इंटरनेट बैंकिंग है, आपका वॉलेट है, जिससे भी आप पेमेंट करना चाहते हैं आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे डेबिट कार्ड को यूज करेंगे क्योंकि हमारे पास डेबिट कार्ड ही है। अब यहाँ पे हमने एटीएम का सारे डिटेल फिल कर लिए हैं, जो भी आपका डेट वगैरह है, सीवीवी नंबर, कार्ड होल्डर का नेम। अब यहाँ पे मेक पेमेंट का ऑप्शन है, इसको आपको क्लिक करना है। तो आप इसको क्लिक करेंगे, पेज आपका अब रिलोड लेगा।
ये आपको क्या करेगा, बैंक के सर्वर में आपको ले जाएगा। यहाँ पे वन टाइम ओटीपी आपके फ़ोन में आएगा, जो भी आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा वो आप यहाँ पे सबमिट करिएगा। तो हमने यहाँ पे ओटीपी यहाँ पे डाल दिया, मेक पेमेंट पे क्लिक करते हैं। अभी आपका प्रोसेस लेगा और आपका ये पेमेंट होने लगेगा। तो फाइनली यहाँ पे आपको लिखा आ जाएगा आपका पेमेंट हो चुका है, पाँच सौ तिरसठ नंबर पेमेंट का ट्रांजैक्शन आईडी नंबर भी आपको दे दिया है और यहाँ पे लिख भी दिया है कि thanks for submitting your application form, ठीक है। तो इस तरह से आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा। अब आप चाहें तो इसका प्रिंट वाला जो पीडीएफ है वो भी आप इसको सेव कर सकते हैं। अब इसका प्रिंट लेने के लिए आपको यहाँ पे नीचे आना पड़ेगा उसी आईडी में जहाँ पे आपका हो रहा है। यहाँ पे आपका प्रिंट का ऑप्शन दिया है, आप इसको क्लिक करिएगा, आपका प्रिंट का ऑप्शन चला जाएगा। कुछ इस तरह से आपका प्रिंट का ऑप्शन दिखाएगा। तो आप इसको ए फोर साइज़ के पेपर में क्या करेंगे, आप इसको सेव कर लीजिएगा, क्योंकि आपका जो जनरली साइज होता है आपका ए फोर साइज ही होता है, तो उसमें आप इसको सेव कर सकते हैं। और यहाँ पे पीडीएफ वाले लिंक को क्लिक करिएगा और ये आपके फ़ोन में क्या होगा, आपका सेव करने का ऑप्शन आ जाएगा।
अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम में आपका स्वागत है। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें।